नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि वाले जातकों का 2025 कैसा होगा। जी हाँ दोस्तों, हम बात करने जा रहे हैं मिथुन राशि वालों का 2025 कैसा रहेगा और आपका 2025 में बहुत ज़्यादा स्वागत है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के बटन पर क्लिक कीजिए, जिससे कि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सकें। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। सबसे पहले हम बात करेंगे कि मिथुन राशि वाले जातकों की कुंडली में कौन से ग्रह कहाँ बैठे हैं और आपको कितने अच्छे रिजल्ट देने में सक्षम रहेंगे। साथ ही हम बताएंगे कुछ ग्रहों के बारे में जिनका राशि परिवर्तन एक लंबे समय के बाद होता है, जैसे कि देवगुरु बृहस्पति, राहु देव, शनि देव और केतु देव। इनका जो राशि परिवर्तन होता है काफ़ी सालों बाद होता है। तो 2025 में कौन से ग्रह कहाँ जाएंगे और कितने अच्छे रिजल्ट देंगे, कितने पावरफुल होंगे, इसके बारे में हम बताएंगे। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं शनिदेव के बारे में। शनिदेव आपके 23 मार्च 2025 को कुंभ राशि से निकलकर मीन राशि में आएंगे। तो आपके यहाँ पर मीन राशि में मतलब टेंथ हाउस में आएंगे। और 15 मई 2025 को देवगुरु बृहस्पति वृषभ राशि से निकलकर मिथुन राशि में आएंगे, मतलब आपके लगन में आएंगे। और 18 मई 2025 को राहु देव मीन राशि से निकलकर कुंभ राशि में आएंगे। दोस्तों, कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि राहु देव का जो राशि परिवर्तन होता है ना, तो उल्टा होता है, इनका चक्र जो होता है उल्टे ही दिशा में घूमता है। तो ये कुंभ राशि में आएंगे। वहीं केतु देव कन्या राशि से निकलकर सिंह राशि में आएंगे आपके थर्ड हाउस में। तो दोस्तों, अब आइए चलते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि देवगुरु बृहस्पति की जो दृष्टि है वो कहाँ कहाँ जा रही है और कहाँ पर आएंगे। तो आपके लगन में आ जाएंगे 15 मई 2025 को। तो यहाँ पर थोड़ा सा मिथुन राशि वाले जातक अपने हेल्थ का विशेष ध्यान दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति आपके लगन पर आ गए हैं, तो आप खाने पीने पर भी ध्यान दें, क्योंकि यहाँ पर कहीं ना कहीं से देवगुरु बृहस्पति वजन बढ़ाते हैं और पाचन में समस्या भी होती है। तो इन चीज़ों का विशेष ध्यान दें, बाकी तो अच्छा रहेगा। ये गुरुदेव आपको काफ़ी सफलता देंगे, फर्स्ट हाउस में आ गए हैं तो। तो देवगुरु बृहस्पति की जो पांचवी दृष्टि है वो जा रही है आपके फिफ्थ हाउस में, बहुत बढ़िया है। तुला राशि को देख रहे हैं तो यहाँ पर आपका प्रेम प्यार बहुत अच्छा हो गया मिथुन राशि वाले जातकों का, और साथ ही आपको ना यहाँ पर ज्ञान की प्राप्ति बहुत होगी। दोस्तों आप कोई सा भी ज्ञान लेंगे ना तो उसको गहराई से पढ़ेंगे और आपके अंदर इस टाइम पर ज्ञान ज़्यादा से ज़्यादा रहेगा और उसको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रहण करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर पढ़ाई इनकी अच्छी हो गई है। साथ ही बता दें कि यहाँ पर उच्च शिक्षा भी आपकी अच्छी रहेगी। अगर आप विदेश जाना भी चाहते हैं पढ़ाई के लिए तो आप जा सकते हैं। ये साल 2025 आपका बहुत अच्छा रहेगा पढ़ाई के सिलसिले में। साथ ही कहीं आप कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम में बैठते हैं तो आपको उस परीक्षा में सफलता की प्राप्ति भी होगी। तो ये बोल सकते हैं कि गवर गवर्नमेंट एग्ज़ाम आपका सक्सेस हो जाएगा, उसमें आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिले मिल जाएगा। इसके बाद प्रेम प्यार की बात की जाए दोस्तों तो प्रेम प्यार आपका लव रिलेशन बहुत अच्छा रहेगा। आपके पार्टनर आपका केयर करेंगे, आप भी अपने पार्टनर का केयर करेंगे और यहाँ पर आपके पार्टनर का और आपका तालमेल बहुत बढ़िया रहेगा। 2025 आपका प्रेम प्यार बहुत ही बिंदास रहने वाला है, कोई दिक्कत नहीं होगी। और साथ ही बता दें कि यहाँ पर मिथुन राशि वाले जातकों का संतान योग भी बन रहा है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर अगर आप फैमिली प्लानिंग का सोच रहे हैं तो यहाँ पर संतान योग बन बन रहा है, तो आपको अच्छे रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएंगे। साथ ही बता दें कि यहाँ पर मिथुन राशि वाले जातकों का भाग्य भी बहुत अच्छा हो जाएगा। भाग्य से जुड़े जो भी आप कार्य करना चाहते हैं, शुभ कार्य, मांगलिक कार्य तो कर सकते हैं। भाग्य आपका बहुत ही बिंदास हो जाएगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की नौवीं दृष्टि जाएगी जब 15 मई 2025 को लगन पर आएंगे। अभी भी अच्छा है, लेकिन इतना अच्छा नहीं है जितना 15 मई के बाद हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका भाग्य भी काफ़ी सपोर्टिव रहेगा। तो कुल मिलाकर ये बोल सकते हैं मिथुन राशि वाले जातकों का 2025 अच्छा रहने वाला है। उसके साथ 2025 में मिथुन राशि वाले जातक धार्मिक चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देंगे, उसमें रुचि रखेंगे, दान पुण्य भी ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही बता दें कि यहाँ पर आपका और आपके पिता के साथ जो संबंध है वो अच्छे देखने को मिल सकते हैं। फिर उसके बाद शनिदेव के जो राशि परिवर्तन होने जा रहा है वो कुंभ राशि से निकलकर मीन राशि में आएंगे, मतलब आपके नाइन्थ हाउस से निकलकर टेंथ हाउस में जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, मिथुन राशि वाले जातक कहीं पर भी जॉब कर रहे हैं, आपका जो भी कर्म है तो उसमें कर्म में मेहनत ज़्यादा हो जाएगी। मतलब अगर आप जॉब कर रहे हैं या फिर व्यापार कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी और फल आपको धीरे धीरे मिलेगा। मतलब शनिदेव आपके टेंथ हाउस में चले गए हैं ना, तो मेहनत ये ज़्यादा करवा देंगे। मतलब वो चीज़ें आपको प्राप्त होगी, जैसे कि आपके प्रमोशन की बात चल रही होगी तो मिलेगा, लेकिन आपको देरी से मिलेगा, इतनी आसानी से नहीं मिलेगा और आपको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद वो चीज़ें मिलेंगी। तो शनिदेव कहीं ना कहीं से आपके जीवन में मेहनत को प्रदर्शित करते हैं या मेहनत बढ़ा देंगे। वहीं पर राहु देव आ जाएंगे आपके नाइन्थ हाउस में। दोस्तों यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि जा रही है और राहु देव आ गए हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको मिक्स रिजल्ट मिल सकता है। जो भाग्य है आपका अच्छा रहेगा, लेकिन राहु आपको ये बोलेंगे बार बार कि ये चीज़ें आप मत करिए, ये चीज़ें आप मत करिए। अगर आप धर्म कर्म में रुचि रख रहे हैं, कहीं ना कहीं ना कहीं से राहु उस चीज़ से आपको दूर करवाएगा। तो ये चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। लेकिन साथ ही बता दें कि अगर आप कोई चीज़ करवा रहे हैं तो सोच समझ कर करिएगा। राहु देव आ गए हैं तो आपका काम तो अच्छा होगा, लेकिन राहु आ गए तो कहीं ना कहीं से अड़चन देंगे, फिर वो काम को करवाएंगे। पहले तो कोई काम आप करने जा रहे हैं, ठीक है ना, राहु देव आपको भ्रमित करेंगे या फिर आपके रास्ते में बाधाएं लाएंगे, लेकिन फिर उसके बाद कहीं ना कहीं से आपके काम हो जाएंगे, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की भी दृष्टि जा रही है। उसके बाद केतु आपके आ जाएंगे थर्ड हाउस में। तो थर्ड हाउस में केतु देव आ जाएंगे, एक पापक ग्रह है, तो आपको अच्छे ही रिजल्ट देंगे। थर्ड हाउस से आपको सब कुछ अच्छा मिलेगा, साहस पराक्रम आपका अच्छा रहेगा। और साथ ही बता दें कि यहाँ पर छोटे भाई बहन के साथ आपका संबंध भी अच्छा रहेगा, क्योंकि एक केतु देव ने एक पापक ग्रह है और थर्ड हाउस में चले गए हैं, तो आपको कहीं ना कहीं से अच्छा रिजल्ट देंगे ही देंगे। तो वो मिथुन राशि वाले जातक एक चीज़ का विशेष ध्यान दीजिएगा, कठिन काम और कठिन मेहनत किसी को पसंद नहीं रहती दोस्तों, लेकिन जो ये चीज़ें इग्नोर कर देंगे ना तो सफलता आपको बहुत दूर लगेगी। लेकिन यही कठिन काम और कड़ी मेहनत आप इग्नोर नहीं करते हैं, लगन से काम करते हैं, तो दोस्तों बता दें कि सफलता कहीं दूर नहीं बल्कि आपके आस ही पास घूम रही है। बस थोड़ी सी आपको और मेहनत करनी है और सफलता आपके कदमों में रहेगी। तो ये चीज़ें आप कभी भी नोटिस कीजिएगा। अगर आपको कोई प्रोजेक्ट मिला है या फिर काम मिला है या फिर आप सिलाई वगैरह भी कर रहे हैं, तो नहीं थोड़ा सा काम कंप्लीट है, थोड़ा सा बचा है, जल्दी से इसको भी ख़त्म कर दे तो काम कंप्लीट हो जाएगा। सेम मेहनत भी उसी प्रकार से है दोस्तों। आप बस जब करीब होते हैं तो निराश मत होइएगा, क्योंकि सफलता आपको किसी भी समय मिल सकती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। अगर आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।